नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज का हमारा विषय है कन्या राशि का सितंबर माह का राशिफल। इस वीडियो में हम कन्या राशि का राशिफल देखेंगे कि कन्या राशि वालों के लिए ग्रहों की जो स्थिति है वो उनको क्या फल देने वाली है। मेरा ये राशिफल आपकी चंद्र राशि पर आधारित है, ये केवल एक गोचर फल है, इसको आप प्रिडिक्शन ना माने। तो इस राशिफल से पहले हम ये देखें कि इस समय कन्या राशि के जातकों के लिए ग्रह गोचर क्या बना हुआ है। माह का जब आरंभ होगा तो सिंह राशि में सूर्य व मंगल विद्यमान होंगे और 9 व 10 सितंबर को बुध व शुक्र जो हैं वो सिंह राशि से निकलकर कन्या राशि में विद्यमान होने चले जाएँगे और वहाँ वो नीचभंग राजयोग बनाएँगे। आगे चलकर 17 सितंबर को सूर्य भी जो है कन्या राशि में प्रवेश कर जाएँगे और 22 सितंबर को मंगल का प्रवेश हो जाएगा। इस प्रकार कन्या राशि वो राशि है जिस पे चार मेन ग्रहों का प्रभुत्व रहेगा, सूर्य, मंगल, बुध व शुक्र। देवगुरु बृहस्पति वृश्चिक राशि में विद्यमान होकर आपके दश सप्तम भाव को दृष्टि देंगे। शनि महाराज धनु राशि में विद्यमान है जो कि 18 सितंबर तक वक्री अवस्था में है और बाद में वो मार्गी हो जाएँगे। शनि की केतु के संयुति है और राहु जो है मिथुन राशि में विराजमान है। अगर हम देखें कि कन्या राशि वालों के लिए ग्रह गोचर क्या है तो सबसे अद्भुत बात यह है कि कन्या राशि के 9 व 10 सितंबर से कन्या राशि में दो मेन ग्रह आ जाएँगे, बुध व शुक्र। बुध तो अपनी स्वराशि कन्या में होंगे और शुक्र अपनी नीच राशि कन्या में होंगे, तो ये बनेगा नीचभंग राजयोग। ये नीचभंग राजयोग बना आपके द्वितीयेश शुक्र से और दशमेश बुध से। ये अद्भुत नीचभंग राजयोग काम के लिए, जॉब के लिए बड़ा ही अद्भुत और शुभ संकेत है। आप जॉब बदलने की ट्राई कर रहे थे तो आप जॉब बदलने की तरफ जा सकते हैं। आप जिस सैलरी पे काम कर रहे थे उससे अधिक सैलरी के लिए आपको ऑफर आ सकता है। आप जॉब की तलाश में थे तो आपको जॉब मिल सकती है। व्यापारी वर्ग कोई प्रोजेक्ट वगैरह शुरू करना चाहता था, कोई नई इन्वेस्टमेंट के बारे में सोच रहा था, कोई नई प्लानिंग चल रही थी, तो वो सितंबर माह में उस कार्य को शुभ कर सकते हैं। वैसे भी नवरात्रे आ रहे हैं तो सितंबर का महीना नए कार्यों को शुभ करने के लिए अति शुभ है। इसके साथ ही आपका द्वादश भाव बहुत बली होकर आया है। द्वादश भाव से विचार करते हैं हम खर्चों का, तो सितंबर माह में आपके खर्चे बहुत रहेंगे। वो खर्चे आपके यात्राओं पर होंगे, अस्पताल के संबंध में होंगे, घर की सुख सुविधा में होंगे, आप घूमेंगे फिरेंगे खूब, खर्चों की अधिकता रहेगी। खर्चों की अधिकता रहने के कारण आप धनेश शुक्र के लगन में विराजित होने के बाद भी आप बचत नहीं कर पाएँगे। खर्चों की अधिकता ज़्यादा रहेगी, आपको बचत में प्रॉब्लम आएगी, बचत नहीं कर पाएँगे। और जहाँ तक हम बात करें विदेश यात्रा की, तो वहाँ पे द्वादश सूर्य व आपके तृतीयेश मंगल इस बात के लिए शा, शानदार युति बना रहे हैं कि अगर कन्या राशि के जातक सितंबर माह में किसी प्रकार की विदेश यात्रा करते हैं, विशेषकर काम के सिलसिले में, जो उनका कोई काम के सिलसिले में कुछ नई चीज़ों का एक्सप्लोर करने के लिए जाते हैं, तो उनको विशेष रूप से लाभ होगा, क्योंकि सूर्य व मंगल इस बात का संकेत दे रहे हैं कि वो यात्रा आपकी फलदायी रहेगी, यात्रा आपकी निरर्थक नहीं जाएगी। साथ ही गुरु जो है मार्गी अवस्था में आपके सप्तम भाव को देख रहे हैं और इधर 18 सितंबर के बाद शनि भी मार्गी अवस्था में आपके लगन को देखेंगे। ये गोचर विवाह के लिए बड़ा उत्तम है, इसलिए जो कन्या राशि के जातक विवाह के इच्छुक हैं उनको प्रयास करना चाहिए। सितंबर माह में हो सकता है उनका कोई रिश्ता पक्का होने की स्थिति बन जाए, जो आगे चल के उनकी शादी की बात हो सके, तो उनको कोशिश करनी चाहिए। अगर वो कहीं लड़की देखने जा रहे हैं या कहीं लड़का देखने जा रहे हैं तो सितंबर माह में उनको प्रयास करना चाहिए। ये समय ऐसा है कि आपको अनुकूल जवाब मिल सकता है, ये समय ऐसा है। इसके साथ ही दाम्पत्य जीवन के लिए शुभ संकेत है, क्योंकि सप्तमेश गुरु खुद आपके भाव को देख रहे हैं। 18 सितंबर तक आप कोर्ट संबंधी मामलों में थोड़ी सी सावधानी बरती है, क्योंकि आपके जो षष्ठेश शनि है वो वक्री अवस्था में है, इसलिए आपकी कोई डेट आती है तो सावधानी बरती है। कोशिश करिए वो आपको, आपको आगे की डेट मिल जाए, कोई डिसीजन ना आए। सबसे महत्वपूर्ण बात कन्या राशि के जातकों के लिए है कि आपको स्वास्थ्य का ध्यान रखना पड़ेगा। वैसे तो आपके लग्नेश बुध अपनी स्वराशि में रहेंगे, पर उसी लगन में आपके नीच के शुक्र भी विद्यमान होंगे जो आपकी मार्केश हैं, द्वादश सूर्य भी विद्यमान होंगे और साथ ही अष्टमेश मंगल भी विद्यमान होंगे, और इन सब के ऊपर दृष्टि होगी शनि महाराज की जो आपके षष्ठेश हैं। तो ग्रहों की ये जो स्थिति बनी है वो आपकी हेल्थ के लिए उपयुक्त नहीं है। कन्या राशि के जातक हेल्थ के संबंध में कोई भी लापरवाही ना बरतें। अगर जरा सी कोई प्रॉब्लम होती है सितंबर माह में तो डॉक्टर से परामर्श लें, और अगर आपकी कोई दवा चल रही है तो नियमित रूप से दवा का सेवन करें, और किसी भी बात को ये सोच के ना छोड़ दे कि नहीं ठीक हो जाएगी, क्योंकि ये ग्रहों का गोचर है, इफेक्ट दे सकता है। और इस, इसकी कनेक्टिविटी अगर आपकी कुंडली की दशा अंतर्दशा के साथ हो गई, कि दशा भी किसी मार्केश या अष्टमेश की हो गई, या दशा भी आपकी शुक्र की हो गई, मंगल की हो गई या सूर्य की हो गई, तो ये ज़्यादा आपको नेगेटिव इफेक्ट दे सकती है। इसलिए आप अपनी हेल्थ को सीरियसली लें। आप मेहनती हैं, किसी भी काम को प्लान करके चलते हैं, पर अपनी हेल्थ का भी ध्यान रखें, क्योंकि कन्या राशि काल पुरुष के छठे भाव में आती है तो मैं उसको हेल्थ के लिए कमज़ोर मानती हूँ। काफ़ी गुणी लोग होते हैं, पर हेल्थ के हिसाब से काफ़ी कमज़ोर राशि मानी जाती है। इन्फेक्शन जल्दी पकड़ता है और आपको हेल्थ में कई तरह की व्याधियाँ, कई तरह की प्रॉब्लम आ जाती हैं। इसके अलावा हम बात करें विद्यार्थी वर्ग के लिए, तो विद्यार्थी वर्ग के लिए एक अच्छा समय है। विद्यार्थी वर्ग का मन पढ़ाई में लगेगा, ध्यान उनका भटकेगा नहीं। कुछ समय के लिए ऐसा होगा कि वो कुछ घूमने फिरने का, कोई सितंबर माह में विद्यार्थी वर्ग घूमने का प्लान बना सकते हैं। मित्रों के संग आपका कहीं भ्रमण हो सकता है, कॉलेज वगैरह की तरफ से आप टूर पर जा सकते हैं। वो समय आपके लिए लाभकारी होगा। आप अपनी नई एनर्जी महसूस करेंगे, आप अपने को फ्रेश महसूस करेंगे। अब हम सावधानी रखने की बात करें तो सबसे पहले देखिए कि वाणी भाव का स्वामी शुक्र जो है वो नीच का हुआ है, तो आपको कंट्रोल रखना है अपनी वाणी पर। आपकी मुंह से ऐसी बात निकल सकती है जो किसी को बुरी लग जाए।
साथ ही कुटुंब में, कुटुंब की जो महिलाएँ हैं उनमें विवाद की स्थिति बन सकती है, घर में सास बहू का कुछ कलेश हो सकता है। इस तरीके से ध्यान रखें कि घर में ज्वाइंट फैमिली है तो ऐसी बात ना निकले घर की औरतों में कि आपस में कोई बहुत बड़ा विवाद हो जाए, बहुत बड़ा संकट खड़ा हो जाए। साथ ही सूर्य की पोजीशन जो कि पहले द्वादश में होगी, फिर लगन में होगी, और सूर्य इस समय नीचा बलाविशी हो गया है। सूर्य अपनी नीच राशि तुला की तरफ प्रवेश कर रहा है, जो पोजीशन ये बता रही है कि ऐसे लोग जो गवर्नमेंट जॉब में हैं वो अपने कार्य स्थल पर विवाद से बचें, किसी भी बात पे विवाद करने से बचें, अपने काम को ढंग से करने की कोशिश करें, कार्यालय समय पर पहुंचें। और साथ ही ऐसे लोग जो राजनीति से जुड़े लोग हैं वो भी किसी प्रकार के वक्तव्य ना दें, वाद विवाद से बचें, क्योंकि सूर्य की जो पोजीशन है वो नेगेटिव होने के कारण थोड़ी सी हल्की सी नेगेटिविटी की तरफ जा रही है, क्योंकि सूर्य अपनी नीच राशि तुला की तरफ जा रहे हैं। तो ऐसी पोजीशन में सूर्य आपके लिए उतने सकारात्मक नहीं है। सूर्य हमारे आत्मा के कारक है। जब सूर्य जैसा ग्रह कमजोर पड़ने लगता है कुंडली में तो हमारी अंदर की पावर क्षमता जो है कम हो जाती है और बाहर वाले शत्रु हम पे ज़्यादा हावी हो जाते हैं। इसलिए शत्रुओं को ना मौका दें कि किसी भी तरीके से ऑफिस में या राजनीति में आपके ऊपर हमला कर सकें। तो ये तो मैंने बताया कि इस ये ग्रह गोचर तो वह कन्या राशि का बना हुआ है। अब हम देखते हैं कि कन्या राशि वालों के लिए शुभ तिथियां क्या निकल के आई हैं। ये तिथियां तब शुभ होंगी जब चंद्रमा आपका कन्या में होगा, वृश्चिक में, कुंभ में, मीन में, मिथुन में या कर्क में होगा, तो चंद्रमा आपका पॉजिटिव होगा। इस दिन आप कोई महत्वपूर्ण कार्य कर सकते हैं, यात्रा कर सकते हैं, किसी से मुलाकात कर सकते हैं, तो उसके पूरा होने की संभावना ज़्यादा बढ़ जाएगी। ये शुभ तिथियां आप नोट करिए, एक व दो सितंबर, पाँच व छः सितंबर, बारह व तेरह सितंबर, चौदह व पंद्रह सितंबर, सोलह व बाईस सितंबर, तेईस व चौबीस सितंबर, पच्चीस व अट्ठाईस सितंबर और शुभ तिथियाँ हैं। अगर इस समय आप किसी काम का प्लान करेंगे तो उसमें आपकी सफलता की संभावना बढ़ेगी। इसके अलावा कुछ अशुभ तिथियां भी नोट करिए, जब चंद्रमा या तो आपका धनु का होगा, मेष का या सिंह का, यानी चंद्रमा चौथे घर का, आठवें घर का या बारहवें घर का। वो अशुभ तिथियां हैं आपकी सात व आठ सितंबर, सत्रह व अठारह सितंबर, छब्बीस व सत्ताईस सितंबर। आप सितंबर माह में कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय लें, जॉब बदलने के बारे में सोचें, कहीं यात्रा का प्रस्थान करें, कोई एग्रीमेंट करें, कोई प्रोजेक्ट को शुरू करना चाहें, कोई महत्वपूर्ण समझौता करना चाहें, लोन सैंक्शन कराना चाहें, तो इन तिथियों का ध्यान रखिए। अगर इन तिथियों का ध्यान रखेंगे, चंद्रमा अनुकूल होने से ये तिथियां आपको लाभ देंगी। इसके साथ ही दर्शकों, अगर आप मुझसे कोई प्रश्न पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में अपनी डेट ऑफ बर्थ, टाइम और प्लेस दे सकते हैं और मुझसे प्रश्न पूछ सकते हैं। इसके साथ ही दर्शकों, अपना वीडियो समाप्त करने से पहले मेरी आप सबसे प्रार्थना है कि अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।